डब्ल्यू को छोड़े दोस्तों कुछ ही महीने हुए थे कि जिंदर महाल ने अपनी चैंपियनशिप जीत ली है। दरअसल डब्ल्यू से निकाले जाने के बाद 90 दिन तक सुपरस्टार्स कहीं भी रेसल नहीं कर सकते हैं। अब इसे ठीक हफ़्ते पहले जिंदर महाल वो 90 डे नॉन कंपीट कॉज से बाहर आए थे और गाइज 90 दिन के बाद ही जिंदर महाल ने अपनी पहली चैंपियनशिप जीत ली है। एक ही हफ़्ते में दोस्तों उन्होंने ये चैंपियनशिप अपने नाम कर दी है। दरअसल इस चैंपियनशिप का नाम है ब्लैक लेबल प्रो करके है और गाइज इंडी सर्किट की कोई प्रमोशनल कंपनी है। वहाँ गाइज वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन को हराकर मॉडर्न डे महाराजा जिंदर महाल दोस्तों चैंपियन बन चुके हैं। We know the fact कि जिंदर महाल जो है उनका नाम अब चेंज हो चुका है और अब उन्हें सब राज देसी कह रहे हैं। तो राज देसी के नाम दोस्तों वीडियो को शुरू में जरूर लाइक कर दीजिएगा, ये अपने आप में बहुत कुछ बताता है, बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है। जब जिंदगी में दोस्तों एक द्वार बंद हो जाए तो दूसरा खटखटाना जरूरी होता है। कुछ ऐसा ही दोस्तों जिंदर महाल के केस में हुआ, जहाँ डब्ल्यू के अंदर उनकी बैड बुकिंग हो रही थी, द रॉक आकर उन्हें पीट रहे थे और बेइज्जती हो रही थी। वो दोस्तों अंततः कंपनी से निकल जाने के बाद दोस्तों चैंपियनशिप जीतते हैं। और गाइज मुझे लगता है कि अभी धीरे धीरे करके दोस्तों जिंदर महाल के बाद एक के बाद एक दोस्तों चैंपियनशिप पाने वाली है। बात कर लीजिए दोस्तों आज की अपनी सेकंड अपडेट की। सेकंड अपडेट जो आज की हमारी जुड़ी हुई है गाइस, वो जुड़ी हुई है जेफ हार्डी से। तो जेफ हार्डी ने भी दोस्तों बहुत सक्सेस प्राप्त की थी आज से कई साल पहले जब वो डब्ल्यू से निकाले गए थे। और गाइस यहाँ जो जेफ हार्डी है वो फिर से चर्चा में आ चुके हैं। रीजन बस एक ही, हाल फिलहाल में उन्होंने एक बड़े राज से पर्दा हटाया। तो हम सोचते हैं जेफ हार्डी को हॉल ऑफ फेम क्यों नहीं मिलता। दरअसल जेफ हार्डी ने बताया कि इससे पहले उन्हें हॉल ऑफ फेम का ऑफर मिल गया था, लेकिन उन्होंने खुद से टर्न डाउन कर दिया। जेफ हार्डी के अकॉर्डिंग वो और उनके भाई साथ कंपनी में आए थे, साथ मशहूर हुए थे। ऐसे में अब वो चाहते हैं कि जब वो हॉल ऑफ फेम का हिस्सा हो तो मैट हार्डी के साथ ही उन्हें इंडक्ट किया जाए। अगर दोस्तों मैं लेगेसी की बात करूं, जेफ हार्डी की डब्ल्यू लेगेसी काफी ह्यूज है मैट हार्डी के कंपैरिजन में, बट स्टिल दोस्तों जेफ हार्डी अपने भाई से इतना प्रेम करते हैं कि वो चाहते हैं कि जब भी हॉल ऑफ फेम उन्हें मिले उनके भाई के साथ ही मिले। बात कर ली जाए दोस्तों आज की अपनी थर्ड न्यूज की। थर्ड न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़े दोस्तों कोडी रोड्स के एक मेगा प्रेडिक्शन से। तो कोडी रोड्स जो कि गाइस इस वक्त काफी ज्यादा चर्चा में है, जस्ट because इस समर स्लैम में उनका सोलो के साथ एक ऐसा मैच होने वाला है जहाँ गाइस हमें बहुत ज्यादा आतिशबाजियाँ देखने को मिलेगी। बट यहाँ दोस्तों फिर से कोडी जो है चर्चा में आया है, उसका रीजन थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ दोस्तों हाल फिलहाल में अमेरिकन नाइटमेयर ने एक स्टोरी पुट की थी इंस्टाग्राम के ऊपर, जहाँ गाइस उन्होंने दो बंदों के साथ फोटो खिंचाई थी। एक थे डेमियन प्रीस्ट, दूसरे थे आ, हमारे जजमेंट डे के डोमिनिक मिस्टीरियो। तो गाइस वहाँ उन्होंने क्या लिखा, वो लिखा द चैंप्स और फ्यूचर चैंप। यहाँ हम देख सकते हैं उन्होंने क्या लिखा है। तो गाइज यहाँ कोडी रोड्स जो है कहीं ना कहीं फिर से लोगों के रडार में आ चुके हैं और कई लोग जो कि डोमिनिक को पसंद नहीं करते हैं वो कह रहे हैं कि ये कोडी कैसे कह सकता है। ये कोडी ने चैंप्स तो खुद को और डेमियन को बताया और फ्यूचर चैंप दोस्तों डोमिनिक मिस्टीरियो को बताया। तो गाइज यहाँ कोडी की प्रेडिक्शन है कि जल्द डोमिनिक मिस्टीरियो चैंपियन होंगे। आपका क्या कहना है इस पर? Do let me know in the comment box. हम बात कर लेते हैं दोस्तों इससे अगली न्यूज की। इससे अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों वाइट सिक्स के एक और हमले से। तो वाइट सिक्स का एक और हमला कंफर्म्ड हो चुका है। कल की Monday night Raw के अंदर दोस्तों हमें वाइट सिक्स का हमला या फिर कह लीजिए वाइट सिक्स की तरफ से एक बड़ा सेगमेंट देखने को मिलेगा। वाइट सिक्स ने दोस्तों कुछ पोस्ट किया है ट्विटर के ऊपर जो कि गाइस कोऑर्डिनेट से है और लेटेस्ट अपडेट्स के माने और खासकर पीडब्ल्यू नेक्सस के माने तो गाइस काफी ज्यादा चांसेस है कि कल Chad Gable and Uncle Howdy के बीच में एक मेगा सेगमेंट देखने को मिल सकता है। हो सकता है जो चैड की टीम है वो भिड़ जाए वाइट सिक्स के साथ में। तो कल दोस्तों आपको रॉ को जरूर देखना है क्योंकि कल वाइट सिक्स एक्शन हम लोगों को कंटिन्यू होते हुए नजर आएगा। हम बात कर लेते हैं दोस्तों इससे अगली न्यूज की। इससे अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी है दोस्तों एमवीपी से। तो गाइस जहां मैंने आपको बताया कि बॉबी लैशली एईडब्ल्यू में जा सकते हैं, यहां दोस्तों एमवीपी ऑलरेडी डब्ल्यू को छोड़ भी चुके हैं। दरअसल हाल फिलहाल में एमवीपी को स्पॉट किया गया है जीसीडब्ल्यू के ब्लड स्पोर्ट में, जहां गाइस एंड में वो आते हैं और कन्फ्रंट करते हैं बॉर्नेट के साथ। और कुल मिलाकर दोस्तों यहां काफी तगड़ा मूवमेंट बन गया है। और कुल मिलाकर दोस्तों बात इतनी सी है कि एमवीपी अब शायद से कंपनी में बिल्कुल भी नहीं है और गाइस कहीं ना कहीं एमवीपी जो है बाहर जाकर रेसल करने वाले हैं। अब इससे पहले हमने लैशली को भी डिस्कस किया था, तो मुझे क्या लग रहा है कि गाइस जैसे एमवीपी गए हैं वैसे लैशली का भी दोस्तों हम लोगों को जो डेब्यू है आउटसाइड ऑफ डब्ल्यू, चाहे वो एईडब्ल्यू के अंदर क्यों ना हो, एक सरप्राइज के तौर पर देखने को मिलेगा और किसी को पता नहीं होगा कि लैशली इस जगह पर आने वाले हैं। तो बॉबी लैशली एंड एमवीपी दोस्तों 100% अब कंपनी को छोड़ चुके हैं क्योंकि एमवीपी तो कंपनी का पार्ट है ही नहीं। और जहां तक बात करूं लैशली की, लैशली उनके बहुत अच्छे दोस्त है। बात कर लेते हैं दोस्तों इस अगली न्यूज की। इससे अगली न्यूज जो आज के मैच जुड़े वो जुड़े दोस्तों Monday night Raw के प्रीव्यू से। Well guys Monday night Raw के प्रीव्यू में आ, कुल मिलाकर दोस्तों डब्ल्यू वालों ने 4 से 5 सेगमेंट कंफर्म कर दिए हैं और आज इसे दोस्तों एश्योर करते हुए एक वीडियो भी पुट किया है दोस्तों एडम पियर्स ने, जो कि गाइस बताते हैं कि कल आप लोगों को देखने को मिलेगा tag team match between Creed Brothers versus Akira Tozawa and Otis. इस पर्टिकुलर सेगमेंट के अंदर ही दोस्तों वाइट सिक्स आ सकती है और किसी सेगमेंट में मुझे नहीं लग रहा है क्योंकि गाइस यहाँ क्रीड ब्रोस को शायद से वाइट सिक्स अपना दमखम दिखाना चाहेंगे और ओटिस एंड तोजावा के साथ काफी गलत हुआ है, तो यहाँ दोस्तों चांसेस हाई है। इसका सिंगल्स कंपटीशन कंफर्म किया एडम पियर्स ने, जो कि होगा शेमस एंड रीड के बीच में। वेल ये मैच हम लोगों ने पहले देखना था लेकिन नहीं हो पाया, तो यहाँ दोस्तों हम लोग इसे देख रहे हैं और कुल मिलाकर दोस्तों काफी तगड़ा मैच रहेगा। मेरे हिसाब से शेमस इसके अंदर जीत जाएंगे।
इसके बाद दोस्तों जो अगला मैच हम लोगों को देखने को मिलेगा वो रहेगा six woman tag team match, जहां वॉलकेरिया, केडन कार्टर एंड कटाना चांस जो है वो सोनिया की टीम को यानी कि Sonya, Zoey Stark and Shayna Baszler को फेस करने वाली है। इसके बाद दोस्तों सिंगल्स मैच होने वाला है क्रॉस का, जो फेस करेंगे जेवियर वुड्स को। मेरे हिसाब से इसमें केरियन क्रॉस ही जीतेंगे। सिंगल्स मैच होने वाला है दोस्तों जो कि काफी ह्यूज रहेगा, वो है गंथर एंड फिन बैलर के बीच में। गंथर दिखाना चाहते हैं दोस्तों डेमन को कि वो कितने सॉलिड है और मेरे हिसाब से कल फिन बैलर को गंदी टुटाई देने वाले हैं गंथर। इसके बाद दोस्तों हम लोगों को मेन इवेंट में स्पेशल सेगमेंट देखने को मिलेगा। सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस इंस्ट्रक्शंस देंगे ड्रू एंड पंक को, तो इन दोनों को बताने वाले हैं कि एक्चुअल में वो किस तरीके के रैफ रहने वाले हैं। ये चीज भी हो सकती है कि हमें सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस का ड्रेसिंग सेंस भी पता चल जाए, कैसा वो ड्रेसअप करके वहां आने वाले हैं। हो सकता है रेफरी की वेशभूषा में ही हम लोगों को कल रॉ में सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस देखने को मिले और दोनों की खूब मौज ले। हम बात कर लेते हैं दोस्तों आज की अपनी सेकंड लास्ट न्यूज की। सेकंड लास्ट न्यूज से पहले दोस्तों एक बोनस अपडेट है। तो आप सब दोस्तों इस वक्त देख रहे हैं कि डब्ल्यू के अंदर क्या चल रहा है और गाइस सोलो सिकोआ काफी ज्यादा डोमिनेट करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन गाइस इसी बीच अपडेट क्या है कि गाइस जो सोलो सिकोआ है कहीं ना कहीं दोस्तों रॉक के नक्शे कदमों पर चल रहे हैं। दरअसल दोस्तों हाल फिलहाल में एक चीज नोटिस की गई है, दरअसल सोलो जो थे वो गाइस काफी टाइम से एक ही ड्रेसअप रख रहे हैं और गाइस इनके बैक स्टेज सेगमेंट में इस ड्रेसअप को हाल फिलहाल में एक्सक्लूसिव रेसलिंग ने दोस्तों एक्सक्लूसिव जॉन रेसलिंग ने मार्कआउट किया और गाइज ये चीज देखी है कि गाइज ये रॉक के 90s के वर्जन के जैसे ड्रेसअप कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये ईस्टर एग हो सकता है कि रॉक असलियत में फाइनल बॉस है और असलियत में वो ट्राइबल चीफ है और वो दोस्तों इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं सोलो को ये सब करने के लिए। वेल गाइज ये तो आगे ही पता चलेगा, लेकिन इसी बीच दोस्तों एक बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ चुकी है। दरअसल दोस्तों ये आज की हमारी सेकंड लास्ट अपडेट है। क्या करके बताया जा रहा है, रॉक की मूवीज खत्म हो चुकी है। यस, रॉक शायद से स्मैशिंग मशीन नामक मूवी की इस वक्त शूटिंग कर रहे थे और गाइस क्या करके बताया जा रहा है कि गाइस ये जो है शूटिंग ये खत्म हो चुकी है, फिल्मिंग रैप्ड अप हो चुकी है। ये समर स्लैम से ठीक पहले की काफी ह्यूज न्यूज है। We know the fact कि गाइस Roman रेंस आने वाले हैं समर स्लैम के एंड में, लेकिन गाइस अब ये चीज भी हो सकती है कि रॉक एंड Roman रेंस का आमना सामना हो जाए। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सोलो रॉक के जैसे खुद को ड्रेस अप कर रहे हैं, खुद के जैसे रॉक के जैसे रिएक्ट भी कर रहे हैं इवन। और कहीं ना कहीं दोस्तों अब जब रॉक की ये मूवी रैप्ड अप हो चुकी है, उनके पास कुछ भी नहीं है करने को, वो टीकेओ के साथ जुड़े हुए हैं, डब्ल्यू के साथ जुड़े हुए हैं। हो सकता है गाइज, हो सकता है कि वहां जब जो ट्राइबल चीफ Roman रेंस है टेक आउट कर दे सोलो को, रिंग के अंदर खड़े हो, अचानक से थीम सॉन्ग प्ले हो, वहाँ गाइस रॉक आए और रैंप के ऊपर से ये चीज बताए कि सोलो तो कभी ट्राइबल चीफ था ही नहीं बच्चे, वो मैं था। वेल, अगर ऐसा होता है तो गाइस एक काफी तगड़ा सीन हो जाएगा। और इवेंचुअली दोस्तों अपडेट ये भी थी इससे पहले डेव मेल्जर की कि गाइस रॉक के पास एक और मैच बचा हुआ है 2024 में। 2024 में दोस्तों एक और मैच उन्होंने लड़ना है जो कि हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली सर्वाइवर सीरीज में बन जाए। Rock as a leader, Roman Reigns दूसरे लीडर, दो टीम्स दो ब्लड लाइन, कौन निकलता असली, काफी ज्यादा दोस्तों मजा आएगा। देखेंगे दोस्तों ये चीज होती है या फिर नहीं। बात कर लेते हैं आज की अपनी मेन अपडेट की। तो गाइस मेन खबर जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों बाबा Brock lesnar से। तो गाइस Brock lesnar के ऊपर आ चुकी है अपडेट। Brock lesnar आज दोस्तों ट्विटर पर काफी ज्यादा ट्रेंड हो रहे थे, मुझे समझ नहीं आया, लेकिन उसके बाद जब Brock lesnar की अपडेट मैंने पाई तो मैं समझा कि ऐसा क्यों है। दरअसल Brock lesnar के ऊपर दोस्तों इस वक्त काफी ज्यादा चर्चा हो रही है और ट्रिपल एच ने भी ये चीज कह दी है ब्रॉक आना चाहे तो वो आ सकते हैं, लेकिन फिर ट्रिपल एच उन्हें लाते क्यों नहीं, ये काफी बड़ा क्वेश्चन मार्क है जिस पर दोस्तों डेव मेल्जर ने आज टिप्पणी की और रीजन बताया ऐसा क्यों है। दरअसल डेव मेल्जर ये चीज बोलते हैं कि ट्रिपल एच वो चीज कह रहे हैं जो कि उनके लॉयर्स ने उन्हें कही है। उनके लॉयर्स ने कहा है कि मीडिया में जाकर ये चीज कहो कि सब कुछ सही है, और ये लॉयर्स ही है जिन्होंने इस वक्त रोक रखा है ट्रिपल एच को, क्योंकि ट्रिपल एच तो लाना चाहते हैं Brock lesnar को, लेकिन उनके जो लॉयर्स है, जो डब्ल्यू के लॉयर्स है, वो चीज बता रहे हैं कि शायद से ये आपके लिए एक बैड पब्लिसिटी हो सकती है। Brock lesnar शोषण के मामले में दोस्तों इस वक्त काफी ज्यादा फंसे हुए हैं और गाइज उनके साथ विंस भी फंसे थे। हालांकि ये मामला दोस्तों निपटने में नहीं आ रहा और तारीख पे तारीख पड़ रही है। लेसनर के बारे में बात की जाए तो कंपनी दोस्तों उन्हें लाने के लिए काफी, अ, बेकरार है, बट जो ये लॉयर्स है, इन्होंने, जो ये वकील है दोस्तों डब्ल्यू के, इन्होंने ट्रिपल एच के हाथ बांध रखे हैं। तो जैसे दोस्तों लॉयर्स करें कहेंगे ओके, वैसे दोस्तों लेसनर आप लोगों को कंपनी में देखने को मिल जाएंगे। तो यहां दोस्तों ऐसा नहीं है कि ट्रिपल एच नहीं लाना चाहते Brock lesnar को, बस दोस्तों जो ये, अ, वकालत है, जो ये दोस्तों ओवरऑल, अ, लॉयर्स का सोचना है कि कंपनी की बैड पब्लिसिटी हो सकती है, इसी वजह से लेसनर देखने को नहीं मिल रहे हैं। एंड I hope दोस्तों लेसनर जल्द देखने को मिलेंगे एंड मेरे हिसाब से दोस्तों चीजें बढ़िया होगी। वीडियो आज की इतनी थी, वीडियो बढ़िया लगी हो दोस्तों इसे ज्यादा शेयर हो कीजिएगा। आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, शब्बा खैर।